अटाई केर को फैशनु आज मैं आप लोगों से एक कंडिशन के बारे में डिसकर्स करने वाली हूं जिसको हम फ्लोटर्स के नाम से जानते हैं इसमें क्या होता है कभी-कभी आपको अपको महसूस होता है कि कुछ काले मच्छर या काले जाले कुछ काला धागा टाइप का टाइप हो जाता है तो उसको फ्लोटर्स कहते हैं यह एक दौर्मिली एक एज-related condition है बट कभी-कभी यह उन पेशन में देखने को मिलते हैं जो मायोपिक पेशेंट होते हैं जिनका हाई माइनस नंबर होता है उन पेशेंट में यह देखने को मिलता है क्याइज जो हाई कमS के cowsेडियर कि फ होता है उनने के Candle होता है न कि सब्सक्राइबस किता है अधरी दएकते wreck लेड़ा लेडियर घंतिकलते हेडिक Islands किससरी अभिजीन कर देडिकरा लेड़ा लाई देखने को मिलते हैं या जो patient high myopic होते हैं जब retina weak हो जाता है तो वहाँ पर retina है उस पर hole हो जाता है जिसके वज़े से ये floaters देखने को मिल जाता है तो guys ये थी floaters जो बहुत common है लोगों को हमेशे इसमें शिकायत होती है कि उनको उनके आखों के सामने काला मच्छर या काला धागा जाला से ऐसे कुछ दिखता है और फिर वो हड़ जाता है तो इसको ये बोलते हैं floaters guys जो floaters है उसके कुछ significance है अगर ये floaters आपको जादा दिखने लगे मतलब एक दो floaters अगर आपको constantly दिख रहे हैं तो ठीक है बट अगर आपको bunches और floaters मतलब बहुत सारे एक साथ आपको दिख रहे हैं तो ये कुछ severe cases भी हो सकता है अगर ये अचारक से सरने लिए आपको दिख रहे है तो ये possible हो सकता है कि जो आपका retina है वो अपनी place से हड गया हो कभी कभी होता है कि जब floaters आपको ज़्यादा दिखते हैं तो जो retina होती है वो अपने place से थोड़ी सी हड जाती है जिसके वज़े से floaters बहुत ज़्यादा quantity में दिखने लगते हैं जिसको बोलते हैं retinal detachment तो guys जिनको एक दो floaters देख रहे हैं उनमें कोई problem नहीं है यह कभी-कभी floaters जो होते हैं इनको किसी treatment की जरौत भी नहीं पड़ती अगर एक दो आपको floaters देख रहे हैं तो ठीक है यह अपने आपसे भी ठीक हो जाते हैं इसमें क्या करना होता है guys इसमें आपको proper diet आपको maintain करनी होती है proper आपको एक जो भी आपका diet है अच्छा healthy foods खाईए fruits वगेरा खाईए proper आप fooding लें अच्छे तरीके से तो यह आपका recover कर लेता है floaters आपका ठीक हो जाता है अगर ज़्यादा quantity में दीख रहा है तो उस condition में आपको जाके आपने जो भी नजदीक का doctor है उससे जाके concern करना चाहिए guys इसमें एक और बात यह है कि अगर आप जब जाते हैं eye testing के लिए जब भी आप किसी भी doctor के पास जाते हैं तो अगर आप diabetes patient है जो लोग diabetes patient है उनसे request है या नॉर्मली जो भी patient हो diabetes को भी छोड़के जो भी patients है जिनको photos की problem है जिने high minus number है वो लोग जब जाते हैं डॉक्टर के पास तो वो लोग अपनी retina का जरूर check up कर रहा है उसमें धवा डालें उसको dilate करवा के धवा डालें के वो retina आपका जाता है उसमें डालेट हो जाती है आपकी आई तो retina easily देखने को मिल जाता है अच्छे से कि उसमें कोई problem तो नहीं हो रही है वो अपने place पे है उसमें कोई hole वगारा कुछ तो नहीं है यह आपको डॉक्टर आपको देख के आपको पता आदेगा तो जब जब भी आप जाए तो प्रॉपर वहां पे जब भी आप डॉक्टर के पास जाए तो प्रॉपर अपना treatment लें जो भी आपको problem है और उसको बताएं कि आपको अपना retina भी चेक कराना है तो प्रॉपर उसमें medicine वगारा डालके उसको प्रॉपर चेक करवाई तो यह कुछ चीज़े हैं जो एक common patient में भी देखने को मिल जाता है और एक जो डियाविटीस के patient उन में भी देखने को मिलता है तो इसलिए बहुत बोला जाता है आप उकसे कि regularly आप at least 3 मंत या 6 मंत पे आप अपनी आइस को test करवाते रही है उससे आपको यह तो clear रहेगा आपको satisfaction मिल जाएगी कि आपकी आइस में कोई problem है तो वो लोग उतना परिशान नहीं हो क्योंकि एक नॉर्मल है आप इसमें थोड़ा साथ खाना वगएर अच्छे से खाईए healthy foods वगएरा लीजिए इसमें यह आपका recover कर लेगा बढ़ अगर ज्यादा problem हो रही है तो suddenly से अगर आपको दिख रहा है बहुत सारे फ्लोटर्स एक साथ दिख रहा है चानक से तो यह possible है कि आपका जो राटिना है हो सकता है कि उसमें वो अपने प्लेश से हट गया कभी कभी क्या होता है गाईस जो डैविडिस पेशेंट होते हैं अगर वो ध्यान नहीं देते हैं टाइम से वो नहीं जाते डॉक्टर के पा करें फिर वो आपको जो भी आडवाईस देता है जो भी आपको तरीके से ले जो भी डॉप आपको यह वीडियो अच्छी लगी और आइस रिलेड़ेग्स आपको जो भी वीडियो इस नहीं चाहिए आप मुछ सकते कमें सक्षङर में और गईस साथी साथ मेरे चानल को कर दोम दो कि लूपर वब